Hello friends, welcome back to my channel. आज जो मैं आपको ये डिज़ाइन बुन के दिखाती हूँ, ये बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन है। ये देखिए बबल जैसे। इस डिज़ाइन को जो आप किसी भी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो। Girls, boys sweater, gents sweater, ladies cardigan, baby set, ये डिज़ाइन जो किसी भी प्रोजेक्ट पे डल सकता है। और फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरे चैनल को LIKE, SHARE, SUBSCRIBE करें और जो मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन है जो आप तक सबसे पहले पहुंचे। प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को जो लास्ट तक देखें और वीडियो को अनदेखा ना करें, प्लीज़ SUBSCRIBE करें। तो आज है जो मैं आपको ये डिज़ाइन बुन के दिखाती हूँ। यहाँ पे जो मैंने फंदे लगा दिए हैं, फंदे की बाद की जो उल्टी रो है वो भी बुन दी है और सुलटी रो भी बुन दी है। अब है जो आपने जो ये डिजाइन है ये आपने उल्टी रो से डालना है। पहला फंदा स्लिप किया और दूसरा फंदा बुन दिया, फिर धागा अपने साइड किया और आपने है जो यहाँ पे एक फंदे में जो सात फंदे बनाने हैं, वो कैसे देखिए। पहले एक फंदा धागा फंदा बुना और ऐसे इसको जो थोड़ा सा लंबा खींचना है। फिर आपने इसमें धागा सिलाई में धागा घुमाना है, दो फंदे और तीसरा आपके बुन के आया, तीन फंदे। फिर और दोबारा से आपने सिलाई में धागा घुमाना है। थोड़े जो फंदे आपने वो ढीले रहने देने हैं, चार फंदे और पांचवा फंदा आपके बुन के आ गया है। फिर छठा फंदा और आपने दोबारा से सिलाई में घुमाना है और सातवां फंदा जो आपके बुन के आ गया। फिर जो आपने ये फंदा एक फंदा छोड़ देना है। फिर धागा पीछे किया और तीन फंदे आपने उल्टे सुलटे बुनने हैं बैक साइड से। फिर धागा अपने साइड किया और फिर रिपीट पैटर्न। फिर आपने यहाँ पर एक फंदे में सात फंदे बनाने हैं, जैसे यहाँ बनाए हैं। यहाँ पे एक फंदे में सात फंदे, एक धागा लंबा खींचा, फंदा ये थोड़ा लंबा देना होने, एक फंदा हो गया, दूसरा फंदा सिलाई में धागा घुमाया और तीसरा फंदा बुन के आया और चौथा फंदा फिर सिलाई में धागा घुमाया, पांचवा फंदा फिर बुन के आया, छठा फंदा फिर सिलाई में धागा घुमाया, सातवां फंदा बुन के आया। इस तरह से जो आपके सात फंदे पूरे हो गए और ये फंदा भी आपने छोड़ देना है। फिर आपने धागा पीछे किया और फिर आपने तीन फंदे सुलटे बुनने हैं बैक साइड से, तीन फंदे सुलटे हो गए। फिर धागा अपने साइड किया, फिर दोबारा से आपने यहाँ पे एक फंदे में सात फंदे बनाने हैं। धागा लंबा किया, फंदा ये लंबा ले जाना है, एक फंदा, दो फंदा, सिलाई में धागा घुमाया, दूसरा फंदा, तीसरा फंदा आपके बुन के आ गया, चौथा फंदा आपने सिलाई में धागा घुमाया, पांचवा फंदा आपके बुन के आ गया, छठा फंदा आपने सिलाई में धागा घुमाया और सातवां फंदा आपके बुन के आ गया और फंदा भी छोड़ दिया।
फिर धागा पीछे किया और तीन फंदे आपने सुलटे बुनने हैं। तीन फंदे सुलटे बुनने के बाद फिर और रिपीट आपने एक फंदे में सात फंदा। एक फंदा हो गया सिलाई में धागा घुमाया, दो हो गया, तीन फंदा बुन के हो गया, चौथा फंदा सिलाई में धागा घुमाया, पांचवा फंदा बुन के आ गया, छठा फंदा सिलाई में धागा घुमाया और सातवां फंदा ये हो गया। फिर सात फंदे के बाद आपने धागा पीछे घुमाया, आगे को घुमाया और तीन फंदे सिंपल बुने। फिर धागा अपने साइड घुमाया और आपने फिर दोबारा से एक फंदे में सात फंदे बनाने हैं। तीन हो गए, चौथा ये हो गया, पांचवा हो गया और छठा सिलाई में धागा घुमाया और सातवां और फिर फंदा भी छोड़ देना है। फिर धागा पीछे किया और फिर आपने तीन फंदे ये इस तरह से लास्ट वाला फंदा धागा अपनी साइड किया और उल्टा बुना। इस तरह से जो आपकी बैक साइड की रो है वो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए मैं अब राइट साइड आ गई हूँ। राइट साइड से जो आपने पहला फंदा स्लिप किया मैंने, दो फंदे जो आपने ये जो राइट साइड से आपने सुलटे बुने थे वो आप सॉरी लेफ्ट साइड से सुलटे बुने थे वो आपने राइट साइड से जो उल्टे बुने हैं। अब जो आपने ये सात फंदे एक फंदे में सात बनाए थे, इन सातों फंदों को जो आपने इस तरह से इकट्ठा करना है और पीछे की साइड से ऐसे करके आपने इसको बुन के निकाल देना है इस तरह से यूं करके। फिर धागा अपने साइड किया और ज्यादा कसना नहीं है या धागा आपने ढीला रहने देना है और फिर दोबारा से ये जो आपने तीन फंदे हैं ये उल्टे बुन देने हैं। उल्टे बुन दिया, धागा पीछे किया, फिर और दोबारा से रिपीट जैसे आपने यहाँ किया है सात फंदे का, अब आपने एक फंदा बनाना है। ये फंदे जो आपके सातों के सातों फंदे आने चाहिए सिलाई पे और फिर इस तरह से जो आपने इसको बुन देना है। ये हो गया मेरे सात फंदे। फिर धागा अपने साइड किया और ये तीन फंदे उल्टे बुने। फिर और रिपीट सेम यही सात फंदा सिलाई पे लिए इस तरह से और फिर इस तरह से पीछे से इसको जो सात फंदे का एक फंदा बनाया और फिर धागा अपने साइड किया और इस तरह से फिर धागा आगे किया और फिर और दोबारा से सात फंदे का एक फंदा किया और फिर इस तरह से तीन फंदे बुन दिए। फिर और दोबारा से सात फंदे का एक फंदा किया और ऐसे धागा अपनी साइड किया और ये दो फंदे एक फंदा और धागा आगे किया और इस तरह से लास्ट वाला फंदा निकाला। इस तरह से जो ये डिजाइन बनेगा। अब दोबारा से देखिए, पहला फंदा स्लिप किया और धागा पीछे किया। ये देखिए, ये यहाँ से सुलटा है बैक साइड से, तो हम सुलटा ही बुनेंगे। अब है जो हम ये फंदा है जो जिसमें आपने सात फंदे का एक फंदा बनाया था, ये हम बगैर बुने ही राइट हैंड की सिलाई पे स्लिप कर देंगे और फिर धागा पीछे घुमाएंगे और तीन फंदे सुलटे। फिर धागा अपने साइड घुमाया और इस फंदे को दोबारा से बगैर बुने ही, जिसमें आपने सात फंदे का एक फंदा बनाया था, बगैर बुने ही राइट हैंड की सिलाई पे लेना है और तीन फंदे सुलटे बुनने हैं। ये देखिए, तीन फंदे सुलटे बुनने के बाद और फिर आपने ये फंदा बगैर बुने ही स्लिप कर देना है और तीन फंदे सुलटे, तीन फंदे सुलटे, फिर और दोबारा से इस फंदे को स्लिप कर देना है और तीन फंदे और सुलटे। इस तरह से जो आपकी बैक साइड की जो ये सिलाई जाएगी। एक फंदा आपने जिसमें एक फंदे के सात फंदे बनाए थे वो आपने बगैर बुना ही स्लिप कर देना है और तीन फंदे आपने सुलटे बुनने हैं। अब है जो आपने यहाँ पे, अब है जो आपने ये जो बीच वाला जिसमें डिजाइन बनाया है ये आपके बीच में आना चाहिए, ये तीन फंदे के बीच में आना चाहिए, जैसे एक दो तीन। अब है जो आपने यहाँ पे जो डिजाइन बनाना है, देखिए यहाँ पे जो ये सिलाई मैं ऐसे ही बुन के ले जाऊंगी। ये मेरी राइट साइड है तो जो ये डिजाइन है वो राइट साइड से नहीं, ये बैक साइड से डिजाइन बनेगा। तीन फंदे सुलटे, धागा पीछे किया। यहाँ पे भी आपने ये जो फंदा है ये बगैर बुने ही राइट हैंड की सिलाई पे स्लिप कर देना है। फिर तीन फंदे उल्टे बुन देने हैं। फिर धागा पीछे किया और ये फंदा जो आपने बगैर बुने ही राइट हैंड की सिलाई पे स्लिप कर देना है। फिर ये तीन फंदे आपने बुन देने हैं इस तरह से। फिर पीछे किया, धागा पीछे किया और ये इस फंदे को जो बगैर बुने ही राइट हैंड की सिलाई पे स्लिप किया और ये तीन फंदे बुन के निकाले। फिर और दोबारा से रिपीट, इस फंदे को स्लिप किया और ये फंदे इस तरह से बुन के निकाला और लास्ट वाला फंदा भी इस तरह से बुन दिया। अब मेरी राइट साइड है वो कंप्लीट हो गई है। अब देखिए बैक साइड से, बैक साइड से जो आपने देखना है ये वाला जहां पे आपके डिजाइन बना है ये वाला फंदा जो आपके बीच में आना चाहिए। तो देखिए पहला फंदा मैं हमेशा स्लिप करती हूँ, बगैर बुने ही निकालती हूँ। अब है जो मेरे ये चार फंदे हैं इसको मैं उल्टा, सॉरी सुल्टा बुन दूंगी। सुल्टा बुन दिया, धागा अपनी साइड किया। यहाँ पे जो मैंने एक फंदे में सात फंदे बनाने हैं वो देखिए इसको आपने लंबा खींचना है ये धागा, फंदा, फिर दूसरा फंदा, फिर तीसरा फंदा बुन के निकला, चौथा फंदा सिलाई में धागा घुमाया, पांचवा फंदा बुन के निकला, छठा फंदा सिलाई में धागा घुमाया और सातवां फंदा बुन के निकला। ये देखिए, ये आपके एक फंदे में सात फंदे कंप्लीट हो गए, धागा पीछे किया और ये तीन फंदे सुलटे बुने। फिर रिपीट और धागा अपनी साइड, यहाँ पे जैसे आपने यहाँ बनाए वैसे ही एक फंदे में सात फंदा, एक धागा घुमाया सिलाई में, दो, तीन, तीसरा बुन के चौथा सिलाई में धागा घुमाया, पांचवा बुन के छठा सिलाई में धागा घुमाया और सातवां बुन के धागा भी, फंदा भी छोड़ दिया। फिर धागा पीछे किया और तीन फंदे सुलटे। फिर धागा अपनी साइड लाया और दोबारा से एक फंदे में सात फंदे, एक, दूसरा सिलाई में धागा घुमाया, दो, तीन, सिलाई में धागा घुमाया चार, पाँच, सिलाई में धागा घुमाया छह और सात। फिर धागा पीछे किया और तीन फंदे आपने सुलटे बुने। फिर धागा अपनी साइड घुमाया और फिर दोबारा से और एक फंदे में सात, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात फंदे हो गए। फिर धागा पीछे किया और तीन फंदे सुलटे। फिर धागा अपनी साइड किया और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात हो गए। और इस फंदे को जो इसी तरह से बुन के देना है। अब है जो मेरी बैक साइड कंप्लीट हो गई, अब जो मैं राइट साइड आ गई हूँ। अब राइट साइड में जो बैक साइड से वो आपके एक फंदे में सात फंदे बनाने हैं और जो राइट साइड में वो आपके सात फंदे में एक फंदा बनाना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ आपने पहले आपने जो बैक साइड से वो सात फंदे में, ए सॉरी, एक फंदे में सात फंदे बनाए और जो राइट साइड में वो सात फंदे में आपने एक फंदा बनाना है। देखिए ये सातों फंदे मैंने इकट्ठे किए और पीछे की साइड से जो आपने ये फंदा बुनना है इस तरह से जो आपने ये फंदे बुन के निकाले ऐसे। फिर धागा अपने साइड घुमाया और ये जो तीन फंदे ये आपके उल्टे आएँगे, जो आपके बैक साइड से उल्टाए थे वो राइट साइड से उल्टे आएँगे। धागा आगे घुमाया और यहाँ भी आपने सात फंदे में एक फंदा बनाना है पीछे से इस तरह से। फिर है जो ये, ये बबल जैसे आपके इस तरह से बन के बनेंगे, ये थोड़े से उभरे हुए जैसे आएँगे। फिर धागा अपने साइड किया और यहाँ पे भी आपने तीन फंदे उल्टे बुनने हैं। फिर धागा आगे किया और सात फंदे में एक फंदा। ये हो गया। फिर धागा अपने साइड घुमाया और तीन फंदे उल्टे। फिर धागा आगे घुमाया और सात फंदे के आपने जो ये सातों फंदे जो आपने इस तरह से बुन के निकालना है, ये एक भी नहीं छूटना चाहिए, नहीं तो आपके पूरा डिजाइन है जो ये खराब हो जाएगा। इस तरह से ये देखिए, ये हो गया। फिर धागा अपने साइड किया और तीन फंदे उल्टे, फिर धागा आगे किया और इस तरह से, फिर फंदा धागा अपने साइड किया और तीन फंदे उल्टे और लास्ट वाला फंदा इस साइड बुन दिया। इस तरह से जो आपके ये डिजाइन बनेगा, ये देखिए ये बहुत ही सुंदर सा डिजाइन है। और जो आपने जो फंदे हैं वो बराबर करने हैं, तभी आपके जो ये वॉवल्स है वो एक जैसे बनेंगे। तो अगर आपको ये मेरा डिजाइन पसंद आता हो तो मेरे चैनल को LIKE SHARE SUBSCRIBE करना और मेरे चैनल पे जो नए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो डालूँ मैं उसकी जो नोटिफिकेशन है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।